स्वागत है दोस्तों आपके प्यारे से YouTube channel law with Aditya में। पिछली वीडियो में हमने इनएविटेबल एक्सीडेंट्स कवर किया था और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ act of God. Inevitable accident के बाद ही क्यों हम act of God पढ़ रहे हैं? क्योंकि ये दोनों सिमिलर defence है, बस दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, विस मेजर, विस मेजर का मतलब होता है superior force. So let's start. Act of God is a defence. The rule of strict liability, that is the rule of Rylands versus Fletcher, also recognizes this to be a valid defence for the purpose of liability under this rule. So जो स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी का रूल है, जिसको हम रायलैंड वर्सेस फ्लेचर का रूल भी कहते हैं, वो act of God को एक वैलिड defence मानता है, जिससे एक जो डिफेंडेंट है अपनी लाइबिलिटी को हटा सकता है। अब स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी के अंदर act of God एक एक्सेप्शन था, और स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी आप पढ़ें या फिर मैं बाद में इसको कवर करूँगा तो उसमें आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। Now act of God is a kind of inevitable accident. जैसा कि मैंने पहले बताया कि act of God क्या है, एक इनएविटेबल एक्सीडेंट ही है, एक काइंड है इनएविटेबल एक्सीडेंट का, with the difference that in the case of act of God the resulting loss arises out of the working of natural forces like exceptionally heavy rainfall, storms, tempest, tides and volcanic eruptions. तो ये एक प्रकार का इनएविटेबल एक्सीडेंट है, लेकिन इसमें क्या डिफरेंस है? इनएविटेबल एक्सीडेंट में जो लॉस है वो मैन के इंटरवेंशन से आता है, मतलब मैन का कोई हाथ होता है उसमें, उसमें ह्यूमन बीइंग प्रेजेंट रहते हैं। लेकिन in case of act of God जो लॉस अराइज होता है ना, वो नेचुरल फोर्स के कारण होता है। मतलब कि फॉर एग्जांपल अर्थक्वेक आ जाना, एक्सेप्शनली हैवी रेनफॉल, यहाँ पर मैन इंटरवेंशन कुछ नहीं रहता, यहाँ पे सिर्फ नेचुरल फोर्स रहता है। Now two important essentials are needed for this defence. कौन कौन से एसेंशियल्स हैं जो इस defence के लिए नीड है? First one is there must be working of natural force. क्या होना चाहिए? नेचुरल फोर्स की वर्किंग होना चाहिए। यदि वहाँ पर नेचुरल फोर्स नहीं है, मतलब कि ना तो कुछ नेचर का कुछ फोर्स है, तो वो फिर act of God नहीं कहलाएगा। सेकेंड वन है the occurrence must be extraordinary and not one which could be anticipated and reasonably guarded against.
तो नेचुरल फोर्स तो होना ही चाहिए, लेकिन जो नेचुरल फोर्स है, जो अकरेंस है नेचुरल फोर्स की, वो इस प्रकार की होनी चाहिए कि जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो, not like ordinary, extraordinary, and जिसको कोई भी पर्सन एंटिसिपेट ना कर पाए, मतलब उसको वो झेल ना पाए, ऐसा होना चाहिए, मतलब कि बहुत ही ख़तरनाक होना चाहिए। अब फर्स्ट जो एसेंशियल है उससे रिलेटेड केस है वर्किंग ऑफ नेचुरल फोर्स। तो एक केस है Ramlinga Nadar versus Narayan Reddiar. इस केस में यही था कि कुछ भी नेचुरल फोर्स की वर्किंग नहीं थी, तो यहाँ पे यही कहा गया था कि Act of God नहीं होगा। तो हम केस रीड करते हैं। It has been held that the criminal activities of the unruly mob which robbed the goods transported in the defendant's lorry cannot be considered to be an act of God, and defendant may be liable for the loss of goods as a common carrier. तो यहाँ पे क्या हुआ था, जो प्लेंटिफ था उसकी जो गुड्स थी उसको बहुत सारे क्रिमिनलों ने एक लोरी जो थी उससे वहाँ पे रॉ मतलब कि छीन ली बहुत सारे लोगों ने। तो यहाँ पे यही कहा गया कि ये तो एंटिसिपेट किया जा सकता था, यहाँ पे ऐसा कुछ नेचुरल फोर्स की अकरिंग नहीं थी, तो यहाँ पर Act of God नहीं होगा और डिफेंडेंट जो है वो लाइबल होगा। सेकेंड एसेंशियल जो है अकरेंस मस्ट बी एक्स्ट्राऑर्डिनरी। इसका भी एक केस है, बहुत ही फेमस केस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है, आप नोट डाउन करिएगा। Nichols v Marshland. इस केस में क्या हुआ, the defence was successfully pleaded. जो defence थी वो बहुत ही आसानी से ग्रांट हो गई थी, ग्रांटेड हो गई थी। In the case defendant created some artificial lake on his land by damming some national streams. तो इस केस में क्या हुआ था कि जो डिफेंडेंट था उसने बहुत सारे कुछ आर्टिफिशियल लेक क्रिएट किए थे और पूरी सेफ्टी से किए थे, चारों तरफ बाँध बना दिए थे जिससे कि कुछ भी नेचुरल फोर्स की अकरिंग हो तो कुछ उसमें कुछ नुकसान ना हो या फिर उससे किसी को कुछ नुकसान ना हो। But once there was an extraordinary heavy rainfall, लेकिन एक दिन ऐसी रेनफॉल हुई, बहुत ही तेज़ रेनफॉल हुई, and stated to be the heaviest in the human memory, और उसको ह्यूमन मेमोरी का एक हैवीएस्ट रेनफॉल कहा गया, मतलब कि बहुत हिस्ट्री टाइप की रेनफॉल हुई, मतलब ऐसी कभी हुई नहीं थी। And could not be anticipated, और उसको एंटिसिपेटेड नहीं किया जा सकता था, उसको रोका नहीं जा सकता था। As a result of which the embankments of the lake gave way, जिसके कारण क्या हुआ, जो लेक के एम्बैंकमेंट थे, जो बाँध थे, वो फूट गए, वो नष्ट हो गए। The rush of the water washed away four bridges belonging to the plaintiff. It was held that defendant were not liable as the loss had occurred due to act of God. तो उससे क्या हुआ, इतना रश था वाटर का कि वो चार ब्रिजेस जो थे प्लेंटिफ के, उसको भी तोड़ फोड़ कर नष्ट कर दिए, नष्ट कर दिए, इतनी तेज रश था वाटर का। तो यहीं पे यह कहा गया कि ये जो लॉस अराइज हुआ वो Act of God के कारण अराइज हुआ और यहाँ पर डिफेंडेंट की लाइबिलिटी नहीं बनेगी क्योंकि यहाँ पर Act of God था। इससे रिलेटेड एक और केस था, उसमें ये था कि जो रेनफॉल उस केस में भी हुई थी, लेकिन उसमें जो रेनफॉल हुई थी वो एंटिसिपेट की जा सकती थी, मतलब नॉर्मल रेनफॉल थी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं थी, तो उस केस में डिफेंडेंट को लायबल किया गया था। सो, यदि आपको ये कंसेप्ट, I hope आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। ये यदि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया तो please like video, share video and subscribe to my YouTube channel. Thank you.